लंबे इंतजार के बाद Rajasthan में मंत्रिमंडल विस्तार की शुभ घड़ी आ ही गई। गहलोत सरकार के इस विस्तार से क्या वाकई Rajasthan की राजनीति का उबाल शांत हो जाएगा या एक बार फिर असंतोष का बम फूटेगा? मंत्रिमंडल में कितना नजर आ रहा है क्षेत्रीय और जातीय संतुलन? ऐसे तमाम सवालों के जवाब और मुख्यमंत्री अशोक गहलोत की नई टीम की राजनीतिक समीक्षा के लिए स्टूडियो में मौजूद हैं channel head Anil Lodha ji. Sir, राजनीतिक विश्लेषक की दृष्टि से आप इस मंत्रिमंडल विस्तार को किस तरह देखते हैं?
काफ़ी सारी वैकेंसी पहले से थी, कुछ तो मंत्रिमंडल का जब सबसे पहले गठन हुआ तब से वैकेंसी थी, कुछ बगावत के समय एक खास गुट के लोगों को हटाया गया, बर्खास्त किया गया, इससे वैकेंसी हुई। तीन वैकेंसी नई क्रिएट हुई, जिन तीन मंत्रियों को गुजरात और पंजाब की जिम्मेदारी सौंपी गई। डोटासरा दो पद पर थे, प्रदेश अध्यक्ष पद को उनको रहने दिया गया, दूसरे पद से उनको हटाया गया, हटाया गया या इस्तीफा लिया गया, जो भी। इस तरह बारह वैकेंसी क्रिएट हो रही थी कुल। तीन राज्य मंत्रियों को एलिवेट करके कैबिनेट मिनिस्टर बनाया गया। तो शपथ तो पंद्रह लोग ले रहे हैं, पर पंद्रह में से तीन वर्तमान में राज्य मंत्री हैं, टीकाराम जूली, ममता भूपेश। ये जो शपथ ले रहे हैं ये एलिवेट किए जा रहे हैं कैबिनेट मिनिस्टर के रूप में, लेकिन बारह नए मंत्री आज शपथ ले रहे हैं। इनमें बर्खास्त हुए मंत्रियों में से या बगावत करने वालों में से या जो भी कहा जाए उस वक्त के, विश्वेंद्र सिंह की वापसी एक इम्पोर्टेंट पहलू है।
जी।
विश्वेंद्र सिंह की वापसी हो रही है। हेमाराम चौधरी जो विधानसभा की सदस्यता से इस्तीफा देके बैठे थोड़े दिन पहले, उनका इस्तीफा चार छः महीने से डोल रहा था कि मंजूर होगा कि नहीं होगा, विधानसभा के सदस्य ही नहीं रहना चाहते थे, उन्हें मना लिया गया, वो फिर मंत्री बन रहे हैं, पहले राजस्व मंत्री रह चुके हैं। मुरारीलाल मीणा बन रहे हैं और रमेश मीणा बन रहे हैं।
जी।
तो ये मोटे तौर पर मंत्रिमंडल का विस्तार इसलिए टल रहा था हमेशा कि एक अनार सौ बीमार वाली बात थी। और सबसे मोटा तर्क, बड़ा तर्क ये था कि जिन विधायकों ने एकजुट रहकर, कैंप में रहकर सरकार को बचाने भूमिका निभाई, खासतौर पर छह विधायक जो बसपा से आए और निर्दलीय विधायक बारह जो साथ थे मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के प्रति, वो सत्ता में भागीदारी मांग रहे थे, उम्मीद लगा के बैठे थे।
जी।
उनमें से एक को, सिर्फ राजेंद्र गुढ़ा को, जो पहले भी मंत्री रह चुके हैं, बसपा से आए थे, उनको स्थान मिला है, बाकी को कोई स्थान अभी नहीं मिला है। तो वो कह रहे थे कि हमने सरकार बचाई, हमें स्थान नहीं मिल रहा या स्थान चाहिए हमको, और जिन्होंने सरकार को गिराने की कोशिश की उनको स्थान नहीं दिया जाए। बड़ा सवाल था, लॉयलिस्ट वर्सेज बगावत करने वाले। इसको आलाकमान ने सलटाया है और सचिन पायलट उनकी पैरवी कर रहे थे, सोनिया गांधी से मिले, प्रियंका गांधी से मिले, के सी वेणुगोपाल से मिले।
अनिल जी जी।
उनकी पैरवी करने के बाद बड़ी मुश्किल से मुख्यमंत्री सहमत हुए इन तीन चार लोगों को लेने के लिए। जी,
अनिल जी, आपने कहा सबसे बड़ा सवाल ये था, लेकिन मेरा मानना है राजनीतिक हलकों में काफी समय से सबसे बड़ा सवाल ये था कि गहलोत बड़े या सचिन पायलट। इस मंत्रिमंडल विस्तार को देखते हुए जो चर्चाएँ हैं, कयास हैं, हर व्यक्ति अपने तर्क दे रहा है, तो वाकई में किसका कद बढ़ा आपके हिसाब से?
किसी का कद नहीं बढ़ा, सब एकजुट होकर चुनाव लड़ने की तैयारी कर रहे हैं 2023 की, दोबारा से सरकार लाना चाहते हैं, ये बात ऊपर से निर्देश दिए गए हैं। कद तो आला कमान का जो था वही है और इस आला कमान के सामने किसी का कोई कद नहीं है।
जी,
मुख्यमंत्री अशोक गहलोत चूंकि उस बगावत पर विजय प्राप्त करके उन्होंने अपना राजनीतिक कद बहुत बड़ा कर लिया था, एक बात। दूसरी बात, कोरोना से लड़ाई के समय जिस तरह सफलतापूर्वक उन्होंने Rajasthan की सारी गतिविधियों का और संचालन किया और जिस तरह इलाज कराया और जिस तरह कोरोना पीड़ितों की मदद की गई, उस सबको लेके भी अशोक गहलोत का कद अपने आप में जनमानस के रूप में बढ़ गया है। राजनीतिक कद तो मीडिया की उछाल का मुद्दा होते हैं कि मीडिया ने किसी को उछाल दिया, वो बड़ा हो गया, वो छोटा हो गया। दरअसल अशोक गहलोत का जो कद है वो इस वक्त अनपैरेलल है, इसमें कोई दो राय नहीं। सचिन पायलट चूंकि हाशिए में चले गए थे बगावत के बाद से, इसलिए वो हाशिए से वापस मुख्य धारा में लौट आए। इसकी पुष्टि हो गई, मोहर लग गई इस बात पे, इस बात पे मोहर लग गई कि आला कमान ने उनको वापस से स्वीकार कर लिया है, उनके समर्थकों को स्वीकार कर लिया है और उनको मुख्य धारा में जगह दे दी गई है।
जी।
इससे अब ये वो छिटके हुए नहीं रहेंगे, ये एक बात नई इसमें प्रतिपादित हो रही है।
अनिल जी, आपको लगता है कि अब असंतोष थम जाएगा, सब लोग संतुष्ट होंगे इस विस्तार से?
देखिए, संविधान के हिसाब से केवल 30 मंत्री बन सकते हैं Rajasthan में, 15% का नियम है, कानून है। 200 सदस्यों की विधानसभा में 15% यानी 30 विधायक मंत्री बन सकते हैं। इकतीसवां व्यक्ति शपथ नहीं ले सकता मंत्री पद की, लेकिन इकतीसवां व्यक्ति को अगर कुछ बनाना है तो मुख्य सचेतक बनाया जाएगा, कैबिनेट मिनिस्टर का दर्जा दे देंगे। उप मुख्य सचेतक हैं ही महेंद्र चौधरी, उनको राज्य मंत्री का दर्जा है। एक को विधानसभा का उपाध्यक्ष बना देंगे, उसको फिर राज्य मंत्री का दर्जा मिल जाएगा। फिर बहुत सारे पद ऐसे हैं जो क्रिएट किए जा सकते हैं या अभी ऑलरेडी हैं। आमतौर पर आला कमान का मानना था उन पर कार्यकर्ता को जगह देनी चाहिए जो अपने कंधे में बैठा के सवार करके इन लोगों को सत्ता तक लेके आया है। अब ये विधायक असंतुष्ट होंगे तो इनका मुंह बंद रखने के लिए हो सकता है उन कार्यकर्ताओं का हक छिन जाए, पर विधायक जिसको विधायक बना दिया गया आम कार्यकर्ता से, वो विधायक भी रह लेगा, फिर मंत्री पद का दर्जा भी प्राप्त कर लेगा, फिर सब कुछ यूआईटी चेयरमैन भी बन जाएगा, सब कुछ भी हो जाएगा, तो कार्यकर्ता कहाँ जाएगा? ये बड़ा यक्ष प्रश्न है।
जी।
अगर अगला चुनाव 2023 का लड़ना है, सार्थक तरीके से लड़ना है, रणनीति पूर्वक लड़ना है, तो कार्यकर्ता जो उपेक्षित महसूस कर रहा है, हाशिए महसूस कर रहा है, जो सत्ता में भागीदारी महसूस नहीं कर रहा, उसको एहसास कराना पड़ेगा कि इस वास्तव में सरकार आई है, तुम्हारी भागीदारी है, तुम्हारी हिस्सेदारी है, तुम्हें पद दिया जा रहा है, तुम्हें सम्मान दिया जा रहा है, तुम्हारे कार्य को हम रिकॉग्नाइज कर रहे हैं। ये रेखांकित जब तक नहीं करेंगे कार्यकर्ता दोबारा से जुटेगा नहीं। इसलिए जो विधायक चुन के आए हैं उनके लिए भी उल्टी गिनती शुरू हो गई है, दो साल बचे हैं, पंद्रह बीस दिन बाद तीसरी वर्षगांठ मना रही गहलोत सरकार, और जब तीन साल पूरे हो जाते हैं किसी सरकार को, चौथे साल में जब प्रवेश करती है तो उस सरकार की, उस पार्टी की उल्टी गिनती शुरू होने लगती है।
जी,
उल्टी गिनती मतलब मैं नहीं कह रहा कि गिरेगी, मतलब चुनाव की उल्टी गिनती।
लेकिन उसके बिल्कुल तैयारी एक दौर शुरू हो जाता है।
और तय चुनाव की तरह से ये आज जो मंत्रिमंडल बना है ये भी चुनाव की प्रस्तावना है, चुनाव की भूमिका में ही बनाया गया मंत्रिमंडल।
जी, हम्म,
अभी हम इसको देखेंगे विस्तार से तो इसका छिद्रान्वेषण करेंगे, पता लगेगा कि हर उस वर्ग को संतुष्ट करने की कोशिश की गई है, हर उस इलाके को जहां से कांग्रेस को काफी कुछ समर्थन मिलता रहा है, मिलने की उम्मीद है, जिसके बूते पर, जिसके समर्थन के ऊपर चढ़ करके वापस सत्ता में वापसी की जा सकती है। इस तरह का ध्यान रख के ये मंत्रिमंडल बनाया गया है। और ऐसे इलाके जहां भाजपा काबिज है, जिन इलाकों ने कांग्रेस को बख्शा नहीं है, नवाजा नहीं है, उनको इग्नोर भी कर दिया गया तो कोई बात नहीं। जी।
मतलब कुल मिला के आपका कहना है कि जिस तरह अब निर्दलीय हैं, है ना, या बसपा के हैं, ये सोचा जा रहा है कि उनको संसदीय सचिव या राजनीतिक नियुक्तियां या गहलोत के जो सलाहकार हैं उनकी नियुक्तियां मिल सकती हैं, उससे कार्यकर्ता एक बार फिर उपेक्षित हो जाएगा।
देखिए, मुख्यमंत्री का सलाहकार होना बहुत बड़ी बात है, वो तो कोई कार्यकर्ता हो नहीं सकता। विधायकों में क्या है कि बहुत सारे विधायक ऐसे हैं जो कैबिनेट मंत्री रह चुके हैं, जैसे दीपेंद्र सिंह शेखावत हैं, विधानसभा अध्यक्ष रह चुके हैं, कैबिनेट मिनिस्टर रह चुके हैं राजेंद्र पारीक सफलतापूर्वक कई बार, डॉक्टर जितेंद्र सिंह, कई ऐसे मंत्री हैं जो विधायक हैं जो मंत्री रह चुके हैं, जिनका कद बहुत बड़ा है, अनुभव भी है उनके पास में।
जी,
हो सकता है मुख्यमंत्री का सलाहकार बना दिया जाए तो वो सत्ता में भागीदारी भी कर लें और सरकार को संचालित करने में ऐसा अपना विवेक का, अनुभव का, अपनी सामर्थ्य का, अपनी कार्यकुशलता का योगदान सरकार को चलाने में दे सकें। तो ये भी एक तरीका हो सकता है। उनको गाड़ी दे देंगे, कैबिनेट मंत्री का दर्जा दे देंगे। दर्जा देने का मतलब गाड़ी मिल जाती है, अंगरक्षक मिल जाते हैं, पीए मिल जाता है, वो सारा पेरेफेनिया जो होता है वो मिल जाता है, बंगला मिल जाता है, तो बहुत सारी चीज़ें हो जाती हैं। तो वो इक्वली गुड तो नहीं कह सकते, लेकिन हाँ समकक्ष हो जाते हैं कि भाई दर्जा मिला हुआ है। बाजार में जब निकलते हैं, गांव में निकलते हैं अपनी कॉन्स्टिट्यूंसी में, तो वो शान थोड़ी सी बरकरार रह जाती है। बाकी उनको भी चुनाव में जाना है और उनको भी चुनाव में जाना है, इसलिए असंतोष की मुझे अब कोई गुंजाइश लगती इसलिए नहीं है कि देखिए जिसको दो साल बाद टिकट पाना है अब वो चुप रहेगा,
वो बगावत नहीं करेगा।
जिसको दो साल बाद जीतना है वो सरकार में अपने विकास के काम कराने की तरफ ध्यान देगा। मुख्यमंत्री ने जो भावुक भाषण आज दिया विधायकों के बीच पीसीसी में, कहा कि जिन लोगों ने सरकार बचाने में साथ दिया उनके योगदान को इग्नोर नहीं किया जा सकता। वो हृदय से लगाता हूं, मैं दिल से लगाता हूं, और उनके सारे काम होंगे, उनके इलाके के विकास के काम होंगे, उनको सम्मान दिया जाएगा, उनको तरजीह दी जाएगी। बहुत भावुकता भरा भाषण उन्होंने दिया और कोशिश की कि लोग असंतुष्ट ना रहें, क्योंकि मंत्री सिर्फ तीस बन सकते हैं। बाकी अब किसको यूआईटी चेयरमैन बनाया जाए, मैं तो इसको अनएथिकल मानता हूं एज पॉलिटिकल एनालिस्ट कि आप एमएलए बन गए आप ही यूआईटी चेयरमैन बन जाओ, ये मतलब फिर कार्यकर्ता कहाँ जाएगा। लेकिन अब मुंह बंद रखना है, संतुष्ट रखना है, संतोष दूर करना है, तो ये राजनीतिक पद्धति चल पड़ी है। बाकी यूआईटी चेयरमैन लोकल समस्याओं, उसके बाद टाइम भी होना चाहिए। विधानसभा में विधायक बैठा रहता है तो वो यूआईटी में काम करेगा कि विधानसभा में काम करेगा, तो ये परंपरा तो बननी नहीं चाहिए कि यूआईटी चेयरमैन बना लिया जाए या किसी बोर्ड निगम का बना दिया जाए। और कोई एक आध दो बोर्ड ऐसे हो सकते हैं जहाँ बन जाए, लेकिन अब जैसे मानवाधिकार आयोग है वहाँ बन ही नहीं सकता, कॉन्स्टिट्यूशनल पद है, महिला आयोग है, ऐसी बहुत जगह तो बन भी नहीं सकते।
जी।
लेकिन कुल मिलाकर एक हैसियत बनाने वाली बात होती है। काम तो कौन कितना कर पाता है, जो मंत्री पद पे बैठे लोग हैं जिनके पास डिपार्टमेंट होते हैं, दरअसल उन्हीं से सीधा काम चलता है। हाँ, संसदीय सचिव जरूर नए विधायकों को आठ दस को जो पहली बार विधायक बने उनको संतुष्ट करने के लिए संसदीय सचिव बनाए, उनका अनुभव भी हो जाएगा, तो अगले बार चुनाव लड़के वो जीत के आए और सरकार बनी, अगर बनी तो फिर उनके लिए चांस बनता है।
आपने अभी दीपेंद्र सिंह शेखावत का नाम लिया। मेरा अगला सवाल आपसे यही था कि शेखावटी के तीन दिग्गज नेता दीपेंद्र सिंह शेखावत, राजेंद्र पारिक और जितेंद्र सिंह, ये क्या करेंगे अब?
मुझे लगता है कि इनको ऐसी ऐसी जगह डेजिग्नेट किया जाएगा, चाहे मुख्यमंत्री का सलाहकार बनाया जाए, डॉक्टर जितेंद्र सिंह को और राजेंद्र पारीक को तो बनाया जा सकता है। दीपेंद्र सिंह शेखावत के बारे में मुझे डाउट है, क्योंकि उन्होंने जिस तरह खुलकर बोला था आज तक पर बगावत के समय, अशोक गहलोत शायद मेरे ख्याल से उनको अपना सलाहकार बनाना पसंद नहीं करेंगे, ऐसा मुझे लगता है। परंतु दीपेंद्र सिंह शेखावत का बड़ा कद है, विधानसभा अध्यक्ष रहे, और इन दोनों का बड़ा कद है, दोनों कैबिनेट मिनिस्टर रह चुके हैं। इसके अलावा एक भंवरलाल शर्मा और शेखावाटी के दिग्गज हैं, जो थे तो बागियों में, पर सबसे पहले भागकर गहलोत के पास वही आए। इसलिए ये चार दिग्गज हैं शेखावाटी, तीन की जगह। इनका क्या रिहेबिलिटेशन होता है, होता है कि नहीं होता है, इसमें राजेंद्र पारीक के प्रति निश्चित तौर पर मेरी भी एक सहानुभूति है कि वो काफ़ी मेहनती हैं और कांग्रेस में वो बीजेपी से वापस सीट छीन कर लाए सीकर की। इसलिए डॉक्टर जितेंद्र सिंह का जहाँ सवाल है, मेडिकल प्रैक्टिशनर हैं, डॉक्टर हैं, खुद चिकित्सा मंत्री रहे हैं, लेकिन बहुत सीधे साधे सरल से इंसान हैं वो राजनीति में हैं, वो बाई बाई द वे राजनीति में है। मैं उनसे कई बार मिलता हूँ तो मैं मुझे भी ये सवाल होता है कि इतने सादगी पसंद और इतने सीधे लोग भी राजनीति में चल निकलते हैं। परंतु डॉक्टर जितेंद्र सिंह को छोड़ दें, दीपेंद्र सिंह शेखावत को कैसे अकोमोडेट किया जाएगा, ये राजनीति का यक्ष प्रश्न है जो आदमी विधानसभा अध्यक्ष रह चुका है, एक बात, और जिसने खुलकर बगावत की। दूसरी बात, राजेंद्र पारीक जो लॉयलिस्ट हैं अशोक गहलोत के, उनको कैसे अकोमोडेट किया जाता है, क्योंकि उनका भी काफ़ी बड़ा कद है, योग उद्योग मंत्री रह चुके हैं और काफ़ी उन्होंने मेहनत भी की वापस सीकर में भाजपा को सत्ता, सत्ता से हटाने के लिए और कांग्रेस सत्ता में लाने के लिए। जहाँ तक सरदार शहर के विधायक का सवाल है, मोहनलाल शर्मा का, वो बने ना बने कोई फ़र्क नहीं पड़ता उनको। वो ब्राह्मण सभा के अखिल भारतीय अध्यक्ष है ब्राह्मण महासभा के, और वो अलग ही तरह से राजनीति कर, करते हैं जिसमें जरूरी नहीं है कि उनको मंत्री बनाया जाए और मंत्री रहें ही तो ही उनका वर्चस्व, वो अपने तरीके की राजनीति अलग करते हैं।
अनिल जी, एक दर्जन जिलों से आ, किसी विधायक को मंत्री बनने का मौका नहीं मिला। वहीं बात करें भरतपुर, दौसा, Jaipur, बीकानेर, वहां से थोक के भाव में मंत्री बने हैं।
देखिए,
खासतौर से मैं बात करूंगी अजमेर की, अजमेर मुझे कहीं नहीं दिख रहा।
अजमेर में तो सबसे पहले अजमेर पे आते हैं क्योंकि रघु शर्मा वहाँ के सांसद रहे, सचिन पायलट वहाँ के सांसद रहे और रघु शर्मा वहाँ से कैबिनेट मिनिस्टर थे।
जी
रघु शर्मा हटे तो किसे मंत्री बनाया जाए? अजमेर में नौ विधानसभा सीटें हैं अजमेर जिले में, संसदीय क्षेत्र में आठ है, उसमें से मात्र दो सीट पर कांग्रेस काबिज है, एक रघु शर्मा की सीट केकड़ी और एक से लगी हुई सीट मसूदा पर राकेश पारीक, जो कि हंड्रेड परसेंट लॉयलिस्ट है सचिन पायलट के। पायलट साहब उनके लिए भगवान है सचिन पायलट। इसलिए अब क्या ऑप्शन है? पुष्कर नहीं है कांग्रेस के पास, अजमेर की दोनों सीटें तीन चुनाव हो गए नहीं है कांग्रेस पास। किशनगढ़ में जो सुरेश टांक हैं वो हालांकि निर्दलीय विधायक थे, गहलोत सरकार को समर्थन दिया था सरकार बनाने में, लेकिन वो भी बगावत के समय छिटक कर भाग गए थे। उसके बाद में ब्यावर नहीं है कांग्रेस के पास, वहां बीजेपी है लगातार तीन बार से, तो पुष्कर नहीं, ब्यावर नहीं, नसीराबाद नहीं, अजमेर की दोनों सीटें नहीं, किशनगढ़ निर्दलीय के पास में, तो कहाँ से बनाए? एक राकेश पारीक है, उनका वो नहीं था पोजीशन की उनको कैबिनेट मिनिस्टर या राज्य मंत्री बनाया था, पहली बार के विधायक हैं और हंड्रेड परसेंट लॉयलिस्ट हैं सचिन पायलट के, वो उसको कहने में गुरेज भी नहीं करते और वो उनकी वजह से हैं जो कुछ भी है। तो अब ज़्यादा से ज़्यादा मैं समझता हूं कि एक बार अजमेर का प्रतिनिधित्व देने के लिए राकेश पारीक को संसदीय सचिव बनवा सकें सचिन पायलट, तो शायद अजमेर का कोई प्रतिनिधित्व होगा, नहीं तो मुझे उम्मीद नहीं लगती है कि वो बीजेपी की झोली में गया हुआ जिला वापस खींच के लाने का कोई प्रयास कांग्रेस की तरफ से न हो रहा है न होता दिखेगा। ज़्यादा से ज़्यादा एडीए चेयरमैन किसी को बना दिया जाएगा कांग्रेसी को, अजमेर के लोकल किसी व्यक्ति को बना दिया जाएगा। जहां तक दौसा की बात की, भरतपुर की बात की, बहुत इंपॉर्टेंट बात है।
जी।
देखिए, आप Rajasthan की राजनीति में कांग्रेस को वोट कौन दे रहा है?
कांग्रेस को वोट जो दे रहे हैं, वो बांसवाड़ा डूंगरपुर के आदिवासी दे रहे हैं, भरतपुर के लोग दे रहे हैं, भरतपुर के मुस्लिम दे रहे हैं, भरतपुर के गुजर, जाट, जाटव और मीणा दौसा के, दौसा बेल्ट, करौली, सवाई माधोपुर के मीणा वोट दे रहे हैं। ये जो एस सी एस टी बैंक है कांग्रेस का, इसको वापस से अपनी तरफ़ पूरी तरह जुड़ाव बना के रखने की कोशिश की गई है। इसमें तीन मीणा मंत्री बन रहे हैं। एक परसाईलाल मीणा पहले से उद्योग मंत्री है, रमेश मीणा बन रहे हैं, मुरारीलाल मीणा बन रहे हैं। अब यक्ष प्रश्न राजनीति का यह है कि किरोड़ीलाल मीणा जो बीजेपी में राज्यसभा के सदस्य हैं, दिग्गज मीणा नेता हैं, क्या ये तीनों मीणा नेता मिलकर मीणाओं के वोट किरोड़ीलाल मीणा की झोली से खींचकर कांग्रेस की झोली में ला पाएँगे?
जी।
जबकि जसकौर मीणा सांसद है दौसा की, वो भी भाजपा की है।
जी।
जसकौर मीणा और किरोड़ीलाल मीणा में छत्तीस का आंकड़ा है, लेकिन फिर भी दोनों बीजेपी में। तो क्या वो जो मीणा बेल्ट है उसमें किरोड़ीलाल मीणा के का जो भी पुराना अतीत में वर्चस्व रहा है, वो उस वर्चस्व को बचाने की या बनाने की, रिहेबिलिटेट करने की अपने आप को कोशिश कर रहे हैं?
जी।
और क्या ये तीनों मीणा विरोधी, किरोड़ी विरोधी नेता हैं, ये क्या किरोड़ीलाल मीणा को डैमेज करके कांग्रेस की तरफ़ मीणा को वोट को ट्रांसफ़र कर पाएँगे?
जी। बांसवाड़ा के हिसाब से आप क्या कहेंगे?
देखिए, वो भी आदिवासी इलाका है और आदिवासियों ने कांग्रेस का काफ़ी साथ दिया। बीच में थोड़े समय बीजेपी उनको खींच के ले गई थी, परंतु वो कांग्रेस में वापस लौटे हैं। लेकिन बांसवाड़ा और डूंगरपुर वागड़ इलाका कहलाता है, वहाँ सबसे बड़ा थ्रेट है बीटीपी, ट्राइबल पार्टी जो बन रही है।
जी। जी।
वो ट्राइबल पार्टी के विधायक भी हैं दो तीन। और <clears throat> दूसरी बात ये कि उनमें बड़ा एक्टिविज्म है और जो एग्रेशन है वो ऐसा लग रहा है जैसे कोई नया नक्सलवाद पैदा हो रहा है।
जी।
और ये जो कमिटमेंट है और जो बिल्कुल एग्रेशन है, ये अगर थामा नहीं गया और कांग्रेस या भाजपा दोनों में से कोई एक पार्टी वहाँ खड़ी नहीं रही तो वो ये दंतेवाड़ा हो जाएगा किसी दिन, ऐसा लोग मान के चल रहे हैं।
बिल्कुल मान के चल रहा है।
ऐसी रिपोर्ट्स भी हैं इंटेलिजेंस की।
जी।
इसलिए कांग्रेस का ये मूव बहुत इंपॉर्टेंट है कि दो आदिवासी मंत्री रहे बांसवाड़ा डूंगरपुर से और महेंद्रजीत सिंह मालवी को बनाया गया, उनकी पत्नी जिला प्रमुख है। महेंद्रजीत सिंह मालवी की जो पकड़ है उस इलाके में, उस पकड़ को तीन साल से नकार रखा था कांग्रेस ने।
जी।
अब उस पकड़ को स्वीकार किया गया है। आखिर आपको उस इलाके को कांग्रेस के लिए भी बचाना है और देश के लिए भी बचाना है। मैं उनको बीटीपी के लोगों को यूँ कंडेम नहीं कर रहा, उनका अपना एक सोच है, लेकिन अल्टीमेटली मुझे डर है कि जिस तरह की वहां पे एक्टिविटी चल रही है, देखिए बांसवाड़ा और डूंगरपुर दो ऐसे जिले हैं जहां पर सरपंच से लेकर सांसद तक के सारे पद एसटी के रिजर्व हैं।
उन पर अंकुश लगाया जाना थोड़ा जरूरी है। जी।
टीएपी इलाका है, ट्राइबल इलाका है, और उसमें वहां पर कोई सरपंच भी नहीं बन सकता सवर्ण, और कोई एससी भी नहीं बन सकता, एसटी ही होंगे सारे पद, सांसद भी विधायक भी सब।
जी।
इसलिए उस इलाके को संभाल के रखना और उस इलाके में पकड़ को बनाए रखना राष्ट्रीय राजनीतिक दलों की जरूरत भी है और राष्ट्र की जरूरत भी है। इसलिए ये महेंद्रजीत सिंह मालवीय की मंत्री पद पर ताजपोशी को मैं इस रूप में देखता हूं कि कांग्रेस अपने उस घर को संभाल के एकजुट रखना चाहती है। इसके अलावा <clears throat> जो बात मैं कहना चाह रहा था कि जो जो एससी के मंत्री एलिवेट किए गए तीनों, टीकाराम जूली, ममता भूपेश और
जी। मेघवाल, जी जी जी।
मेघवाल को नया बनाया, गोविंद मेघवाल बीकानेर के हैं, उनको बनाया गया गोविंद मेघवाल को। तो ये मेघवाल, बैरवा और टीकाराम जूली का और एक जाटव, भजनलाल जाटव, तीन को उनको एलिवेट किया गया।
जी।
ये जाटव, बैरवा, ये सारे जो कांग्रेस के ट्रेडिशनल वोट बैंक है, इन तीन को जो एलिवेट करके कैबिनेट मिनिस्टर बनाया गया, उसके पीछे सोच भी यही है।
जी।
अलवर, भरतपुर और दौसा, ये जो कांग्रेस ने तय कर लिया अगले चुनाव में, मैं समझता हूं कि इन सवाई माधोपुर से लेकर के अलवर, भरतपुर, धौलपुर, ये पूरा दौसा, ये सारा इलाका कांग्रेस कैप्चर करना चाहती है।
कैप्चर करना चाहती है।
इसीलिए ये मंत्री पद में इन दोनों को दिया गया है। जहां तक मैं समझता हूं कि अभी फिलहाल मेवाड़ से जो नियुक्ति हुई है एक इंपॉर्टेंट, वो है रामलाल जाट की, भीलवाड़ा से।
जी। जी। जी।
वो डेयरी के अध्यक्ष भी हैं भीलवाड़ा में, डेयरी समूह है, पहले भी राज्य मंत्री रह चुके हैं, पहले उनका एक बार इस्तीफा हुआ था किसी वजह से। लेकिन अशोक गहलोत के सबसे बड़े लॉयलिस्ट भीलवाड़ा में कोई है तो रामलाल जाट है।
जी।
इसलिए रामलाल जाट की इस नियुक्ति के बाद भीलवाड़ा यूआईटी में सीपी जोशी के समर्थक किसी व्यक्ति की नियुक्ति का रास्ता साफ हो रहा है, ये मैं भविष्य का संकेत कर रहा हूं।
जी। जी।
और रामपाल शर्मा जो पहले यूआईटी चेयरमैन थे वहां पे, ये बड़ा अच्छा काम भी किया था, कांग्रेस के अध्यक्ष भी रहे, चुनाव भी लड़ा वहां पे कांग्रेस की टिकट पे, हार गए। लेकिन भीलवाड़ा लगातार भाजपा की झोली में रहा है, लोकसभा के चुनाव में, भीलवाड़ा विधानसभा के चुनाव में बीजेपी से कांग्रेस को वापस लेने के लिए बहुत एग्जर्ट करना पड़ेगा, बहुत मेहनत करनी पड़ेगी। रामलाल जाट की इस नियुक्ति के संकेत हैं कि कांग्रेस उस दिशा में कदम बढ़ा रही है। जी,
जातीय संतुलन की बात कर रही थी, उसमें अभी आपने जिक्र कर ही दिया एससी की जो अब चार मंत्री मंत्रिमंडल में हो गए हैं, उस पर आप क्या कहेंगे?
बस मैंने कहा ना, जैसे तीन मंत्री मीणा है, आदिवासी मंत्री उस इलाके के दो हो गए, ये मीणा भी आदिवासी कहलाते हैं, तो पाँच छह आदिवासी मंत्री हो गए, ये तीन चार चार एससी के हो गए, ये पूरे एससी एसटी बेल्ट को जाहिदा को बनाया ना, तो एक मुस्लिम भी।
जी। बिल्कुल। जी। बिल्कुल।
और खास एक रिमार्केबल बात ये, मैंने एक दिन पहले ही कह दिया था कि कम से कम तीन महिला मंत्री होंगी।
बिल्कुल। शकुंतला रावत की भी। जी जी बिल्कुल।
शकुंतला रावत का भी जिक्र किया था और आज शकुंतला रावत भी मंत्री बन रही हैं, वो गुजर हैं और गहलोत की लॉयलिस्ट हैं और बहुत ही शाइस्ता महिला हैं।
जी। जी।
जाहिदा चूंकि उस इलाके से आती है जहां मेव इलाका है और मेव इलाके से कांग्रेस को लगातार समर्थन मिलता रहा है।
बिल्कुल।
बीच में कुछ वो इलाकों में बसपा की तरफ वोट चला गया था क्योंकि वो बसपा से मेव ऐसे खड़े हो गए थे ताकतवर लोग, लेकिन वो आ गए कांग्रेस में। तो मेव और एससी और एसटी मुस्लिम इस पूरे वर्ग को कैटर करने का कांग्रेस ने फैसला कर लिया 2023 के लिहाज से। आज का मंत्रिमंडल का पुनर्गठन मेरी दृष्टि में 2023 के Rajasthan विधानसभा चुनाव की भूमिका है, प्रस्तावना है, वो लिख दी गई है। अब इसके आगे क्या आलेख लिखा जाएगा दो साल में तो पता चलेगा कि अगले दो साल बाद विधानसभा चुनाव में कांग्रेस एक बार फिर विजय गाथा लिख पाएगी या भाजपा एक बार भाजपा एक बार कांग्रेस की परंपरा को बरकरार रखने की कोशिश कर पाएगी। लेकिन आज की भूमिका में कांग्रेस ने एक बार ये संदेश दे दिया है कि उसका जो परंपरागत वोट बैंक है उस वोट बैंक को वो खोना नहीं चाहती, उसे छाती से चिपकाए रखना चाहती हैं। और निश्चित तौर पर जैसे डोटासरा गए तो शेखावटी के गए, जाट गए तो ब्रजेंद्र ओला को बना दिया गया, जाट भी है शेखावटी के भी हैं। और गुड़ा को बना दिया गया राजेंद्र सिंह को। इस तरह जाट राजपूत संतुलन भी बनाया गया, शेखावटी के भीतर भी बनाया गया संतुलन। तो ऐसे बहुत सारे संतुलन बनाए गए हैं। कुछ लोग रह गए हैं, जैसे राजकुमार शर्मा का मैं जिक्र करना चाहूंगा, वो बहुत लॉयलिस्ट है अशोक गहलोत के, स्वास्थ्य राज्य मंत्री पहले रह चुके हैं सरकार में।
जी।
मुझे लगता है अब उनको मुख्य सचेतक बना दिया जाएगा महेश जोशी की जगह, मंत्री पद का दर्जा मिल जाएगा कैबिनेट मंत्री का, ऐसा मेरे को अंदाजा लग रहा है।
जी।
मैं कोई इंफॉर्मेशन नहीं है, ये अंदाजा लग रहा है कि राजकुमार शर्मा को कहीं ना कहीं अकोमोडेट करना चाहेंगे अशोक गहलोत, उनके उसके उनको एडजस्ट करने के कई सारे कारण हैं राजनीतिक, पार्टी के भीतर के समीकरणों को भी साधना चाहिए।
जी। जी।
एक मुख्यमंत्री को नायक होने के नाते तो पार्टी के भीतर के समीकरण भी साधने की दिशा में ये काम होगा। रघु शर्मा की जगह अजमेर से कोई नहीं आ रहा है, ये एक इंपॉर्टेंट बात है। और रघु शर्मा की जगह मुझे लगता है कि महेश जोशी को वो सारे विभाग दिए जाएंगे जो रघु शर्मा के पास है, ऐसा मुझे लगता है। दोनों Rajasthan विश्वविद्यालय छात्र संघ के अध्यक्ष रहे हुए हैं, पहले महेश जोशी थे, उसके बाद में रघु शर्मा बने थे Rajasthan विश्वविद्यालय में।
जी।
क्योंकि ये कॉलेज के ज़माने से मेरे साथी हैं, इनकी राजनीति को मैंने उस ज़माने से देखा है, उनको उभरते हुए बनते हुए दोनों को ही, इसलिए मुझे लगता है कि रघु शर्मा के विभाग शायद महेश जोशी दिया जाए, जनसंपर्क मंत्री भी हो सकता है महेश जोशी को बनाया जाए।
जी धन्यवाद अनिल जी। इस पूरी टीम के बारे में जो आपने समीक्षा की उससे तो मुझे यही मेरे सामने निकल के आता है कि जो आला कमान है वो अपनी जो उसकी रणनीति थी उसमें सफल हुआ है। इतने समय से जो एक गहलोत गुट, सचिन गुट, ये सब जो गुटबाजी, कयासबाजियां जो होती थी उस पर विराम लग गया है। अब कांग्रेस ने एकजुटता का एक नारा दिया है और अगले चुनाव की तैयारी शुरू कर दी है। बहुत बहुत धन्यवाद अनिल जी इस पूरी समीक्षा के।